Hey guys, welcome back to my channel, this is PrayerPlayer, तुम सबका है स्वागत। तो गाइस आज हम बात करेंगे PS5 के ऊपर और एक्सेसरीज, हेडफोन और पावर के बारे में बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ये वीडियो ज़रूर एंड देखना ताकि तुम्हें सब कुछ डिटेल में पता लग जाए। और गाइस आगे बढ़ने से पहले यार, अगर तुमने अब तक चैनल को लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, कमेंट करो, जाओ सब्सक्राइब करो गाइस, क्योंकि आगे और भी गिवेज होने वाले हैं, क्योंकि हमारा जो मोटो है giving back to the community, उसी के तहत मैं करता हूँ। और एक और चीज़, थर्ड गिव हमारे चैनल पर ऑलरेडी लाइव है, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। अगर तुम सब ने अब तक पार्टिसिपेट नहीं किया है, बस बहुत जल्द ही रिजल्ट आने वाला है, तो जाओ पार्टिसिपेट करो, उसे कुछ स्टेप्स हैं फॉलो करो और तुम बन जाओगे गिव का वैलिड हिस्सा। गो चेक it now. और गाइज आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यार देखो, बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि भाई पर्ल थ्री डी कब आने वाला है। तो यार देखो, जैसा मैंने लास्ट वीडियो में बोला है कि अभी जो रीस्टॉक हो, हो रहा है उसमें पर्ल थ्री डी नहीं आ रहा है, और पर्ल थ्री डी आने की अभी एक डेढ़ महीने तक कोई उम्मीद नहीं है। तो जिनको भी हेडफोन पर्ल थ्री डी लेना है तो उनके लिए SUBSTITUTE क्या है बेटर। तो यार सबसे पहले तो आज एक न्यूज़ आई है जो कि जिनको अगर हेडफोन लेने हैं तो सोनी की जो ऑफिशियल्स, मतलब सोनी इंडिया की जो साइट है या स्टोर पे, उस पर डिस्काउंट चल रहा है वर्ल्ड म्यूज़िक डे, जो कि 18 जून से स्टार्ट हुआ है और 21 जून है लास्ट डेट। तो तुम शॉप एट एस सी या सोनी स्टोर पे जाके तुम लोग काफ़ी अच्छे ऑफर्स चल रहे हैं, तो तुम जिनको भी सोनी के हेडफोन्स या ऐसे कुछ ईयरफोन्स लेने हैं तो वो लोग आप लोग ले सकते हो। तो एक बार ज़रूर चेकआउट कर लेना शॉप एट एस सी या सोनी के ऑफिशियल स्टोर। तो ये चार दिन की सेल है, काफ़ी सही ऑफर्स हैं, तो एक बार चेक कर लेना। और अब बात आती है जिनको सोनी के अलावा कुछ और ब्रांड्स लेने हैं, तो यार देखो बहुत सारे ब्रांड हैं। मैं ये नहीं बोलूँगा कि पर्ल थ्री डी ख़राब है, पर्ल थ्री डी ऐसा है, मैं डिफेम नहीं करूँगा। तो जिनको पर्ल थ्री डी लेना है आप लोग वेट कर सकते हो, बट जिनको उसके अलावा SUBSTITUTE चाहिए वो क्या करें। तो यार देखो बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे मुझे बहुत सही चीज़ें लगी, जैसे लॉजिटेक का तुम लोग ले सकते हो, बहुत सारी चीज़ें हैं। लॉजिटेक जी थ्री थ्री वन, तो ये आ, मेरे फ्रेंड के पास है, ये बहुत सही हेडफोन है लॉजिटेक का। और हाइपर एक्स है फोर सिक्स नाइन ज़ीरो, ये भी बहुत सही है। रेज़र के हैं, ये सारे मैंने शॉर्टलिस्ट कर रखे हैं और ये सारे अच्छे ब्रांड्स हैं। मैं यहाँ पे छोटे ब्रांड्स की बात नहीं कर रहा हूँ। अगर जिनको पर्ल थ्री डी लेना है, उसका बजट जिस बंदे का बजट एट टू नाइन थाउजेंड है, तो ये सब कुछ उनके लिए है। J B L, Razer, Hyper X और भी बहुत सारे हैं। जे बी एल क्वांटम, ये थोड़ा चीपर साइड में हो गया आई गेस, ये अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है, but J B L by Harman ये आप ले, ले सकते हो, ये बहुत अच्छा है, थ्री सेवन नाइन नाइन। और ये सारे चीज़ें हैं। सेवन पॉइंट वन मेरे हिसाब से ये एक अच्छा ऑप्शन है जो लोग पर्ल थ्री डी का ले रहे हैं, क्योंकि ये सेवन पॉइंट वन है वर्चुअल सराउंड साउंड, आप लोग ये प्रेफर कर सकते हो। But it's up to you guys, अगर आप वेट करना चाहते हो पर्ल थ्री डी का, वेट करो, शायद डेढ़ दो महीने में आएगा, बट ये आप लोग ले सकते हो। ये वायरलेस है और पर्ल थ्री डी वायरलेस है, ये सॉरी ये वायर्ड है और पर्ल थ्री डी वायरलेस है। तो यार एक चीज़ में ध्यान रखना, क्योंकि पी एस फाइव में जो वायरलेस लगते हैं वो उसका डोंगल होता है। तो अभी शायद इंडिया में उतने ज़्यादा पी एस फाइव के लिए वायरलेस हेडफोन नहीं है, क्योंकि पी एस फाइव में जो लगते हैं उसका डोंगल लगता है और फिर वो रिसीवर एक लगता है। तो वो I guess मुझे ढूँढने पे मिला नहीं, बट अगर मिलता है तो वो आप लोग ले सकते हो। और पी एस फाइव में वो वाले वायरलेस नहीं लगेंगे जो हम यूज़ करते हैं, वो सोनी के या एयरपॉड्स, वो सब नहीं लगेगा, तो एक बार वो ध्यान से देख लेना। तो गाइज़ अब बात आती है कि यार सेकंड चीज़ बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि भाई हमें पी एस फाइव के लिए थोड़ी सेफ्टी स्टैंडर्ड का ध्यान रखना है, जो कि सेकंड चीज़ आती है वो है U P S, uninterrupted power supply. हम यू पी एस कौन सा लें पी एस फाइव के लिए? तो यार देखो पी एस फाइव के लिए जब यू पी एस की बात आती है तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि पी एस फाइव का जो पावर कंजम्पशन है, जो मैक्सिमम रेटेड जो पावर है वो कितना है। और मैं बात करूँगा ऑफिशियल की, जो सोनी जो खुद हमें डिटेल देता है वो सोनी हमें कितना डिटेल देता है। तो यार देखो मेरे पास सोनी का यूज़र मैनुअल है और यहाँ पे मेंशन है कि अगर मैं जूम आउट करता हूँ तो यहाँ पे ऑलरेडी लिखा हुआ है 350 वॉट, पता नहीं तुम्हें दिख रहा है नहीं दिख रहा है, यहाँ पे लिखा हुआ है, बट इन्होंने लिखा है maximum rated power which is 350 watt. यार ये मैक्सिमम रेटेड पावर है और ये है पी एस फाइव कंसोल की, तो ये है मैक्सिमम, बट पी एस फाइव इतना कंज्यूम करता नहीं है, ठीक है। ये मैक्सिमम होती है, पी एस फोर स्लिम की थी कुछ ढाई सौ ढाई सौ वॉट के आसपास, बट तब भी वो इतना कंज्यूम करता नहीं है। और सोनी की एक दूसरी वेबसाइट है जहाँ पे उन्होंने पावर सप्लाई को मेजर किया हुआ है, तो ये है P S five model number, हम सबके पास यही है। तो यार देखो active gaming which is P S five gaming, अगर आप पी एस फाइव गेम खेलते हो जो कि सबसे हैवी गेम होते हैं पी एस फाइव पे, और इन्होंने थ्री गेम का एवरेज निकाला है, तो ये अप्रॉक्सीमेटली लैंड करता है टू हंड्रेड वॉट के आसपास। यप, तो अगर आप पी एस फोर गेम खेलते हो पी एस फाइव पे तो वो लैंड करेगा सौ वॉट के आसपास, जैसा दे सकते हो नब्बे सौ ऐसा ऐसा। और अगर आप सिर्फ पिक्चरें देखते हो ब्लू रे तो वो है फिफ्टी फोर वॉट. और अगर आप नेटफ्लिक्स या प्राइम हॉटस्टार चलाते हो तो वो है वही पचास वॉट के आसपास। और सिर्फ होम मेन्यू चलाते हो तो इतना है। यहाँ पे सब कुछ है, रेस्ट मोड पे इतना है, तो मतलब मोटा मोटा दो सौ वॉट हमें का यूपीएस हमें चाहिए सिर्फ पी एस फाइव के लिए। तो यार बिल्कुल सही चीज़ है। और अगर मैं यूपीएस की बात करूँ तो मैं जो यूपीएस यूज़ करता हूँ, मेरे पास अभी सिक्स हंड्रेड वी ए का यूपीएस है सिर्फ डेडिकेटेड पी एस फाइव के लिए। तो मैं तुम सबको भी यही बोलूँगा कि सिक्स हंड्रेड वी ए तो यार मिनिमम तुम लोग जाओ ही। अगर मैं बात करूँ सिक्स हंड्रेड वी ए तो वो होता है थ्री सिक्सटी वॉट, और हमने यहाँ पे देखा कि पी एस फाइव जो ले रहा है पी एस फाइव गेम का वो है टू हंड्रेड वॉट, तो ये इनफ है। अगर आपको ज़्यादा पैसे खर्च करने हैं इट्स अप टू यू भाई, आप हज़ार वी ए ग्यारह सौ वी ए भी ले सकते हो, जो कि आपको यहाँ दिख रहा है। ये है, बहुत सारी कंपनी है, ए पी सी है, ए पी सी के महंगे हैं, बट मिनिमम मैं आपको बोलूँगा सिक्स हंड्रेड वी ए, जो कि मुझे सबसे ऊपर यहाँ पे दिख रहा है, ये आप लोग लो। और uh, मैं पर्सनली बताऊँगा, मैं जो यू पी एस यूज़ कर रहा हूँ वो है आई बॉल या इंटेक्स का, और uh, मुझे कोई दिक्कत नहीं आती। यार देखो हर यूपीएस में या हर बैटरी में कुछ साल बाद आपको बैटरी चेंज करनी पड़ेगी। तो ज़रूरी नहीं है कि आप एपीसी का लो, आप कोई भी कंपनी का ले सकते हो, विच इज़ ये जैसे आर्टिस्ट पता नहीं कौन सी कंपनी है, आप आई बॉल जेब्रॉनिक्स का भी ले सकते हो, आप एपीसी का भी ले सकते हो। एपीसी के थोड़े महंगे होते हैं क्योंकि थोड़ी उनकी क्वालिटी अच्छी होती है, बट इसका ये मतलब नहीं कि इनकी बैटरी डाउन नहीं होगी, इनकी भी बैटरी डाउन होगी। और मेरी भी बैटरी डाउन हुई, मैंने बैटरी चेंज करा ली। सो यार वो चीज़ ध्यान रखना, बट मिनिमम आई रिकमेंड कि 600 VA का डेडिकेटेड आप PS5 के लिए लो, बात ख़त्म। अगर आप हज़ार VA ले सकते हो तो गो फॉर इट, हज़ार ग्यारह सौ वो आपके ऊपर है, but minimum dedicated PS5 के लिए 600 VA, ठीक है। सो गाइज अब हमारी सेकंड चीज़ बात आती है, जो हमारा सेकंड थोड़ा सा न्यूज़ सेक्शन अपडेट है, वो है ये कि यार एक न्यूज़ आई है, साइबर पंक लिस्टेड होने वाला है वापस पी एस स्टोर पे, जो कि मेरे लिए बहुत सही न्यूज़ है क्योंकि मैं इस गेम का वेट कर रहा हूँ। और ये लिस्ट होने वाला है 21 जून को, और मैं काफ़ी टाइम से इसका वेट कर रहा था, और एक्चुअली मैं वेट कर रहा हूँ PS5 वर्जन का, बट शायद मैं इसको ले लूँ क्योंकि ये फ्री अपग्रेडेबल है टू PS5, but क्योंकि मुझे ये गेम खेलना है और ये गेम बहुत ही इतनी कंट्रोवर्सी होने के बाद भी इसका बहुत ही सही सेल गया है, बहुत ही रिकॉर्ड तोड़ बिक्री हुई है, तो which is a good thing for me और जो लोग साइबर पंक का वेट कर रहे हैं, क्योंकि मुझे ये गेम खेलना है, बहुत 10 साल से बन रहा है, तो खेलेंगे बिल्कुल, और इसकी लाइव होगी। और जैसे जैसे ये न्यूज़ आई तो इस गेम का जो स्टॉक थे CD Projekt Red का, वो 6.5% बूस्ट कर गया, which is a good thing I guess. ये सबके लिए अच्छी खबर है जिनको PS5 मिला है, बहुत सारे लोगों को इंडिया में या पूरे वर्ल्ड में, वो लोग इस गेम का वेट कर रहे होंगे, और ऑब्वियसली इससे PS को भी फ़ायदा होगा और CD Projekt Red को भी फ़ायदा होगा, तो which is a good thing for gaming and gaming community and gaming industry. तो ओके गाइज, आज की वीडियो थी यहीं तक। तो बताओ तुम्हारा क्या कहना है हेडफोन और यूपीएस के बारे में, और लाइक करो, Subscribe करो, कमेंट करो, अपना ओपिनियन दो कि तुम कौन सा हेडफोन और कौन सा यूपीएस ले रहे हो या ले चुके हो। और मैं मिलता हूँ आपसे अगली लाइव में या अगली वीडियो में। कल लाइव होगी वैसे बाय द वे, सैटरडे को 8:30 बजे। मिलते हैं आपसे कल की लाइव में। I will see you there, bye bye guys, take care, अपना ख्याल रखो, ग्रेट डे।